अब हम पढ़ेंगे parallel lines and perpendicular lines के बारे में। तो parallel lines क्या होती है? ऐसी दो लाइन जिसके बीच की डिस्टेंस हर जगह सेम होती है, वो parallel lines होती है। जैसे यहाँ पे हम दो लाइन लिए हैं, फर्स्ट लाइन ये, सेकंड लाइन ये, ये दोनों लाइन Parallel है क्योंकि जो इनकी बीच की डिस्टेंस हर जगह सेम है। तो parallel lines के लिए उनकी बीच की डिस्टेंस हर जगह सेम होती है, उसे हम parallel lines बोलते हैं। तो parallel लाइन से जब होती है, कोई भी दो लाइन अगर आपस में Parallel होती है तो एक्स एक्सिस से उनका एंगल भी सेम होता है। जैसे ये फर्स्ट लाइन है, एक्स एक्सिस से एंगल थीटा बना रही है, तो अब जो सेकंड लाइन है इसी के Parallel है, तो सेकंड लाइन भी एक्स एक्सिस से क्या होगा, वह भी एंगल सेम ही बनाएगी। अगर ये थीटा बना रही है तो ये भी थीटा बनाएगी। तो अब फर्स्ट लाइन हमारी ये, सेकंड लाइन हम ये ले, फर्स्ट लाइन की जो slope हम एम वन लिए हैं और सेकंड लाइन की slope हम एम टू लिए हैं। अब हम देख रहे हैं कि जो parallel lines है वह एक्स एक्सिस से सेम एंगल बनाती हैं, तो हम कह सकते हैं कि parallel lines की आपस में जो slope होती है आपस में इक्वल होती है। तो parallel lines के लिए हमेशा ये कंडीशन होनी चाहिए M one is equal to M two. M one जो है slope of first line, M two slope of second line. अगर दो लाइन आपस में Parallel है तो उनकी slope आपस में इक्वल होगी। ये हमारी parallel lines थी। उसके बाद perpendicular lines. Perpendicular lines क्या होती है? ऐसी दो लाइन जो, जो आपस में एक दूसरे से 90 डिग्री का एंगल बनाती है, जहाँ एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे वहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनेगा, उसे हम perpendicular lines बोलते हैं। जैसे यहाँ पे हम दो लाइन लिए, एक लाइन ये लिए, एक लाइन ये लिए, इन दोनों के बीच का जो एंगल है हमारा ये 90 डिग्री का है, तो ये दोनों लाइन आपस में perpendicular हो गई हैं। अब जो हमारी फर्स्ट लाइन है इसकी slope एम वन है और जो सेकेंड लाइन है इसकी slope जो एम टू है। तो अगर दो lines आपस में perpendicular हैं तो जो उनकी slope होती है, उनकी slope का जो प्रोडक्ट होता है वो माइनस वन होता है। तो कभी भी जब दो लाइन perpendicular दी रहे तो उनकी slope जो है, जो उनकी slope का प्रोडक्ट होगा वो माइनस वन होगा। जैसे यहाँ M one multiply by M two is equal to minus one, ये कंडीशन है perpendicular, perpendicular line से कि ये कंडीशन होती है M one multiply by M two is equal to minus one. अगर दो लाइन आपस में perpendicular है तो उनकी कंडीशन ये होगी M one multiply by M two is equal to minus one. लेकिन अगर दो lines आपस में Parallel है तो जो उनकी कंडीशन होगी M one is equal to M two होगी। अगर वही perpendicular है तो M one multiply by M two is equal to minus one होगी। अब इस क्वेश्चन को हम समझने के, इस थ्योरम को हम समझने के लिए क्वेश्चन देख रहे हैं। क्वेश्चन हमारा ये है, find the value of a if the line passing through minus five minus eight, एक ये पॉइंट है, एंड थ्री जीरो is parallel to the line passing through six three and four a, ये टू पॉइंट्स है। हम देख रहे हैं इस क्वेश्चन में दो लाइन गिवन है, टू लाइन गिवन है, जो दोनों लाइन, दोनों लाइन जो गिवन है वो आपस में Parallel है, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है कि दोनों लाइन के आपस में Parallel है। अब जो फर्स्ट लाइन है वो माइनस फाइव माइनस एट और थ्री जीरो से पास हो रही है, और जो सेकेंड लाइन है सिक्स थ्री और फोर ए से पास हो रही है। तो कह रहे हैं कि अगर ये दोनों लाइन Parallel है तो ए की क्या वैल्यू होगी। तो हम जानते हैं कि दोनों लाइन Parallel है। अब यहाँ पे हम जानते हैं कि किसी भी लाइन की जो हम slope फाइंड करते हैं टू तरीके से फाइंड करते हैं। एक slope का m is equal to formula होता है m is equal to tan theta, और एक slope का फार्मूला होता है m is equal to y two minus y one divided by x two minus x one. जो ये फार्मूला रहता है m is equal to tan theta, इसे हम तब अप्लाई करते हैं जब एंगल गिवन रहता है। लेकिन जो ये फार्मूला होता है m is equal to y two minus y one divided by x two minus x one, ये तब हम अप्लाई करते हैं जब पॉइंट गिवन रहता है। तो इस क्वेश्चन में हम देख रहे हैं minus five minus eight and three zero two given point है ना, तो हम m is equal to tan theta वाला फार्मूला नहीं यूज़ करेंगे, बल्कि ये फार्मूला यूज़ करेंगे y two minus y one divided by x two minus x one. ये भी slope का फार्मूला होता है। तो सबसे पहले हम दोनों की slope निकाल लेंगे, दोनों लाइन की slope निकालेंगे। तो लिखेंगे slope ऑफ फर्स्ट लाइन। तो फर्स्ट लाइन की slope एम वन, हम फर्स्ट लाइन की slope एम वन लिए तो m one is equal to y two minus y one divided by x two minus x one. First line किस पॉइंट से पास हो रही है, minus five minus eight and three zero से। तो अब यहाँ पे वाई टू, ये वाई टू हमारा जीरो रहेगा और वाई वन माइनस एट रहेगा, क्योंकि ये सेकेंड पॉइंट है, ये फर्स्ट पॉइंट है। सेकेंड पॉइंट वाला हमारी जो है एक्स टू वाई टू की वैल्यू रहेगी और जो फर्स्ट पॉइंट रहेगा वह एक्स वन वाई वन की वैल्यू रहेगी। तो यहाँ वाई टू है, वाई टू की जगह जीरो है जीरो, फिर ये माइनस है माइनस, फिर हमारा क्या है वाई वन, वाई वन की जगह माइनस एट है तो माइनस एट हम लिख देंगे। अब दो साइन एक साथ पड़ गई थी तो हम ब्रैकेट यूज कर दिए। फिर डिवाइडेड बाई क्या एक्स टू, एक्स टू की वैल्यू थ्री है, थ्री हो गया, फिर माइनस है माइनस, फिर क्या है माइनस एक्स वन है तो एक्स वन की वैल्यू हम देख रहे हैं माइनस फाइव है तो यहाँ माइनस फाइव हो जाएगा। अब दो साइन एक साथ है तो हम ब्रैकेट यूज कर दिए। अब ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और एट में जीरो ऐड करेंगे एट ही रहेगा, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फाइव और थ्री ऐड करेंगे एट हो जाएगा, एट से एट कैंसिल हो जाएगा, वन आएगा। हम देख रहे हैं कि जो slope ऑफ फर्स्ट लाइन है वो कितनी आई, वन आई। सिमिलरली अब हम slope of second line find करेंगे तो slope of second line m two is equal to y two minus y one divided by x two minus x one. इसमें भी हम यही फार्मूला यूज करेंगे, क्यों? क्योंकि जो सेकंड लाइन है वो अभी टू गिवन पॉइंट से पास हो रही है, तो इसमें भी हम पॉइंट वाला फार्मूला यूज करेंगे, m two is equal to y two minus y one divided by x two minus x one. अब जो हमारी सेकेंड लाइन जो पास हो रही है उसका फर्स्ट पॉइंट ये है तो ये एक्स वन वाई वन की वैल्यू हो गई, और उसका सेकेंड पॉइंट ये है तो ये हमारी एक्स टू वाई टू की वैल्यू हो गई। तो यहाँ पे y two minus y one है ना, वाई टू की वैल्यू ए है और वाई वन की वैल्यू थ्री है, तो यहाँ पे ए माइनस थ्री हो जाएगा divided by x two minus x one है, एक्स टू की वैल्यू फोर है और एक्स वन की वैल्यू सिक्स है तो फोर माइनस सिक्स हो जाएगा। अब ये ए माइनस थ्री रहेगा, फिर डिवाइडेड बाई सिक्स में से फोर हम माइनस करेंगे माइनस टू आएगा। तो हम देख रहे हैं कि एम टू की जो वैल्यू आई है वो a minus three divided by minus two. अब इसके बाद हम लिखेंगे now m one is equal to m two. ये कहाँ से आ गया m one is equal to m two? ये हम इसलिए लिखें क्योंकि जो दोनों लाइन है, जो टू गिवन lines है वो क्या है, आपस में Parallel है, और हम जानते हैं कि जब दो लाइन आपस में Parallel होती है तो उनकी slope इक्वल होती है। जो कंडीशन होती है Parallel की m one is equal to m two होती है, तो यही कंडीशन हम अप्लाई कर दिए m one is equal to m two. अब एम वन की वैल्यू वन थी और एम टू की वैल्यू जो है a minus three divided by minus two थी। अब ये माइनस टू इधर आएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस टू वन जा minus two is equal to a minus three है। दिस इंप्लाइज ये माइनस थ्री इधर ट्रांसफर होगा तो प्लस थ्री हो जाएगा, minus two plus three is equal to a बचेगा, और थ्री में से टू माइनस होगा तो वन बचेगा, a is equal to one. यही हमारा आंसर है।